ये दोस्तो एक ऐसा तरीका है जिससे आप फूटी टंकी ही नहीं बलके आप कुछ भी जोड़ सकते हो मगर जैसा मैं आपको बता हूँ ऐसा ही आपको करना है चलिए वीडियो शुरू करते हैं अगर दोस्तो आपके पास पानी की टंकी है और कभी ना कभी वो फूट जाती है तो फिर वो बेकार हो जाती है वो कबड़ा हो जाती है मगर दोस्तो अगर आपने ये वीडियो कम्पलीट देख लिया तो मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा फार्मूला बताऊंगा जिसको इस्तिमाल करने के बाद आपकी टंकी को आप वापस जोड़ पाएंगे आप इसमें पानी वापस भर पाएंगे और दोस्तो आपकी टंकी एसी जुड़ेगी के यहां से फूटने का नाम भी नहीं लेगी और दोस्तो बहुत यूनिक टिरिक है और बिल्गुल बहुत आसान है मैं दो मिनिट के अंदर इसको जोड़ कर आपको दिखा दूँगा और जोड़ने के बाद सबसे खुबी वाली बात यह है दोस्तो कि जोड़ने के बाद आपको वेट करना नहीं पड़ेगा उसी 5 मिनिट के अंदर आप पानी भी भर सकते हो टंकी के अंदर तो चलिए दोस्तो सबसे पहले आपको इस जगा को साफ कर लेना है जहां से आपकी टंकी फूटी हुई है जिस तरह दोस्तो मैं साफ कर रहा हूँ इस तरह आप भी साफ कर ले ताके कोई मिटी वगरा या धूल या फिर पानी अगर यहाँ पर हो तो वो अच्छी तरह से साफ हो जाए फिर उसके बाद में दोस्तों आपको एक फेवी किक लेना है और फेवी किक को जहां से भी आपकी टेंकी फुटी हुई हो वहाँ पे पहले तो आपको अच्छी तरह से चिपका लेना है फिर उसके बाद में क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा ठीक इस तरह से पहले आप चिपका ले टेंकी को चिपकाने के बाद दोस्तों हमको जरूरत पड़ेगी पेटरोल और थर्मा कोल की तो चलिए हम सबसे पहले पेटरोल निकाल लेते हैं उसके बाद में हम धर्मा कोल के उपर इस पेटरोल को इस तरहां से डालेंगे ताके हम एक ऐसा फेवी कोल बना सकें जो फेवी कोल से भी दस गुना ज्यादा मजबूत हो इसका एक फेवी कोल बनेगा जो हम उस टेंकी पर लगाएंगे दोस्तो आप से हाथ जोड़कर गुजारिश है आप वीडियो देख लेते हो मगर सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो दोस्तो सब्सक्राइब करने का कोई पेशा नहीं लगता आपका एक रुपिया भी नहीं लगता दोस्तो हमारे लिए मोटिवेट के बात है दोस्तो हमको थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिलता है आप वीडियो को लाइक जरूर करे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे ताकि आने वाला वीडियो भी आप हमारा देख पाए और दोस्तो अगर आप सब्सक्राइब कर देते हो तो हमको थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिल सके बड़ी मेहनत के साथ दोस्तो वीडियो बनाते है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे दोस्तो आप देख सकते हैं धर्माकोल को हमने पलेट के अंदर चोड़ा कर दिया है ताकि ये गाड़ा हो सके और इसको एक मिनट के अंदर ही वापस हम खटा करेंगे ये गारा हो चुका है अब इसको वापस खटा करने के बाद हम उसी टंकी पर इसका लेप करेंगे ताकि टंकी बहुत ही मजबूत हो जाए दोस्तों टंकी इस तरहां से मजबूत हो जाएगी कि इस जगा से नहीं तूटेगी दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी टंकी बिलकुल साबत हो चुकी है वापस बिलकुल तैयार है दोस्तों पानी बहने के लिए अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लागए तो लाइक जरूर कर देना और दोस्तों बड़ी मेहनत से वीडियो बनाते हैं उम्मीद करता हूं आप जरूर सबस्क्राइब करेंगे तो दोस्तों मिलते हैं कोई के साथ जब तक के लिए दोस्तों आप अपना ख्याल रखें